जय हिंद सभी को, स्वागत है आप सभी का फिर एक बार मेरे साथ सीखने को कुछ नया। हम कर रहे हैं anatomy and physiology. Which of the following is the same as inguinal, मतलब इंग्विनल की तरह है इनमें से कौन है? इलियक, इलियक याद रखना है आपको। मांसपेशी, सुप्रा इलियक, इंफ्रा इलियक, मांसपेशी होती है इलियक। अब देखो आप खुद जानो, देखो शरीर में चेक करो कहां होती है। The lower ribs are below the dash region, यानी कि निचली पसलियां किस रीजन के नीचे होती हैं? जो निचली पसलियां होती है एक व्यक्ति के शरीर में, वो किस के नीचे होती है, किस शब्द के नीचे? देखो अब शब्द क्या है उसका, हाइपोकॉन्ड्रियक। हाइपोकॉन्ड्रियक रीजन के नीचे पाई जाती हैं लोअर रिब्स। अगला, the central abdominal area is the dash region. Abdominal area यानी कि जो पूरा पेट वाला हिस्सा है उसका जो बीचों बीच का केंद्र है वो कौन सा रीजन है? वो है उम्बिलिकल। तभी तो जो नाभि होती है उसको उम्बिलिकल कॉर्ड कहा जाता है, जब वो मां से बच्चे को जोड़ती है उम्बिलिकल कॉर्ड बोला जाता है उसको। अगला, a dash fracture occurred in the elbow area. अब देखो एल्बो, कोहनी, कोहनी में कौन सी हड्डी पाई जाती है, उसी हिसाब से अंदाजा लगा के आप बताएंगे कि यहां पर जो फ्रैक्चर होगा वो कौन सा होगा। कोहनी में पाई जाते हैं क्यूबिटल बोन, तो cubital fracture can occur in elbow area. अगला, the forearm is a N dash area, मतलब फोर आर्म यानी कि हमारी जो आगे की भुजाएं हैं वो किस एरिया में होती हैं। अब देखो फोर आर्म एंटीब्राचियल, ब्राचियालिस मसल भी पाई जाती है यहां पर, तो ये एंटीब्राचियल। अब देखो क्यूबिटल नहीं होगा, क्यूबिटल कहां होता है? कोहनी के पास। सिफेलिक भी नहीं होगा, कंधे के पास। क्रूरल भी नहीं होगा। देखो एंटीब्राचियल आंसर। अगला, a dash fracture occurred in the hip area. Hip area में कौन सा फ्रैक्चर हो सकता है? हिप, कूल्हे के पास कॉक्सल, कॉक्सल हड्डी होती है, रीढ़ की हड्डी के जो नीचे, नीचे का हिस्सा होता है वहां पर। अगला, a mental tumour could be one in the dash, मतलब कौन सा ट्यूमर हो सकता है? ब्रेन के पास वाला जो एरिया है उसका। अब आप सोचोगे मेंटल ट्यूमर का नाम सुनते ही आप लगा दोगे ब्रेन या लगा दोगे थाई, ना, ये बड़ा पेचीदा हिस्सा है। जॉ, जबड़े के ऊपरी हिस्से में जो पाया जाता है, निचला जॉ नहीं, ऊपरी, ऊपरी जबड़े के हिस्से के पास जो ट्यूमर होगा वो कहलाएगा मेंटल ट्यूमर।
अब देखिए अगला क्या है, a cervical lesion could be on the uterus और डैश। सर्वाइकल लीजन मतलब छाला, लीजन एक तरीके का छाला, फोड़ा, फफोला, कुछ भी कह लो, वो यूटरस में होगा या, अब सर्वाइकल लीजन कहाँ हो सकता है, या तो यूटरस में या गर्दन में, क्योंकि यूटरस के अंदर भी सर्वाइकल पाया जाता है, याद रखना, सिर्फ गर्दन वाली हड्डियों में ही नहीं होता, यूटरस में भी होता है। अगला, a headache is an example of dash pain. अब सिर में दर्द हो रहा है तो किसका उदाहरण हो सकता है, सिफेलिक। सिफेलिक जो नसें हैं उनमें दर्द होगा, that is headache pain. अगला है the type of joint that is distinguished by having a fluid filled joint cavity is called. हाँ, मतलब वो जोड़ जिसे द्रव्य भरा हुआ जोड़ कहा जाता है, मतलब किस जोड़ में द्रव्य पाया जाता है, साइनोवियल जॉइंट। अगला, in what joint is the root of tooth attached to a periodontal ligament and held into a tooth socket. मतलब किस जोड़ में जो दांतों की जड़ है वो पेरियोडोंटल लिगामेंट से जुड़ी होती है, टूथ सॉकेट, दांतों का जो सॉकेट होता है उसमें, बताइए किस जोड़ में पेरियोडोंटल लिगामेंट से जुड़ी होती है, बताइए। इसका आंसर है सिरेट सचर। देखो सचर यानी कि ऐसे जोड़ जो एक बार अगर टूट गए तो दोबारा जुड़ते नहीं है, बेकार हो जाते हैं फिर, तो इमूवेबल जॉइंट होते हैं वो, कभी हिलते डुलते नहीं। तो जाहिर सी बात है दांतों के सॉकेट की बात कर रहा है तो सचर ही आएगा। अब देखिए गोम्फोसिस भी दांतों के ही जोड़ हैं, सचर, सचर मतलब ऐसा ही जोड़ दांतों के जोड़ में भी रहता है। सिंडोस्मोसिस सब दांतों के जोड़ की बात कर रहे हैं, लेकिन यहाँ आंसर सिरेट सचर है। क्यों? क्योंकि वो ऐसे जोड़ की बात कर रहा है जहाँ पर सौ लाइक आरी, आरी की तरह जोड़ बनता है। आप देखो दांत जब नीचे जुड़े होते हैं ना मसूड़ों में, तो आरी की तरह दांत, आरी के दांत जैसे होते हैं, लकड़ी काटने वाले आरी के दांत, उसी तरीके का डिजाइन बना होता है, इसी को बोलते हैं सिरेट सचर। सचर के भी वैसे बहुत टाइप्स हैं, पर बहुत ज्यादा वो जानने की जरूरत नहीं। A dash is a type of cushioning joint that allows limited movement and is found both in symphysis pubis and intervertebral disc. मतलब एक ऐसा जोड़ का प्रकार जो कि, अम, गद्दे की तरह कार्य करता है, बहुत थोड़ी बहुत मूवमेंट करा पाता है। ये सिम्फिसिस प्यूबिस में और इंटरवर्टिब्रल डिस्क मतलब रीढ़ की हड्डी में और कूल्हे वाले जोड़ में पाया जाता है। बताइए ये कौन सा जोड़ है? ये है सिम्फिसिस, नाम ही पता चल रहा है सिम्फिसिस प्यूबिस, सिम्फिसिस जोड़। ये भी मतलब बिल्कुल नहीं हिलने वाला नहीं है, ये सचर की तरह बिल्कुल ना हिलने वाला जोड़ नहीं है, पर बहुत ना के बराबर मूवमेंट होती है इसमें, सिम्फिसिस।
देखिए फुल एक्सप्लेनेशन दिया है मैंने जब आपको स्केलेटन सिस्टम वाला सेक्शन पढ़ा है anatomy and physiology में, पूरा जानना है जाइए वहां पढ़िए, पूरा डिटेल देखिए। अगला, an epiphyseal plate is what type of joint even though it is temporary. देखिए एपिफिजियल प्लेट ये टेम्पररी होता है, परमानेंट नहीं होता, बढ़ते बढ़ते ये प्लेट फिर बाद में दूसरे रूप में बदल जाती है। ये किस प्रकार का जोड़ होता है? अब देखिए एपिफेजियल प्लेट जानते हैं ना, ग्रोथ प्लेट भी बोलते हैं इसको, छोटी उम्र में ये, अम, अम, ग्रोथ बढ़ाने का काम करता है। किस प्रकार का जॉइंट होता है ये? सिनकॉन्ड्रोसिस जॉइंट। एपिफिजियल प्लेट एक सिनकॉन्ड्रोसिस जॉइंट होता है। अगला, within certain synovial joint fibrous cartilaginous pad called dash cushion and guide articulate bones. मतलब साइनोवियल जॉइंट्स में एक रेशेदार कार्टिलेज की बनी गद्दीदार चीज होती है जिसका काम है झटकों से बचाना, और जो सबसे बाहरी हड्डियां हैं, आ, मतलब सबसे बाहरी हड्डी मतलब जोड़ के पास की सबसे लास्ट में, जिसको मैंने अभी ऊपर एपिफिजियल प्लेट बताया, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं मेनिस्की। अब देखो आप में से कोई खिलाड़ी हो उसे पता होगा घुटने में अक्सर चोट लग के मेनिस्कस टीयर हो जाता है, और मेनिस्कस अगर फट जाए तो फिर समझ लो कि बहुत ही लंबा इलाज चलता है, बहुत लंबा रेस्ट चलता है, सर्जरी करवानी ही पड़ती है, कार्टिलेज के पास होता है ये। तो ये क्या होता है? मेनिस्की, मेनिस्कस टीयर इसी से संबंधित है। Dash joints are capable only of side to side and back and forth movement, मतलब या तो साइड में घूम सकते हैं या फिर आगे पीछे घूम सकते हैं। ऐसे कौन से जॉइंट हैं ये? कौन से जॉइंट या तो सिर्फ साइड साइड में घूम सकते हैं या फिर सिर्फ आगे पीछे घूम सकते हैं। ग्लाइडिंग जॉइंट, देखो हिंज मत लगा देना, हिंज तो सिर्फ और सिर्फ एक ही दिशा में मूवमेंट कर पाता है, ये तो साइड साइड भी कर रहे हैं और आगे पीछे भी कर रहे हैं। हिंज सिर्फ आगे पीछे मूवमेंट कर पाता है, पर ग्लाइडिंग जॉइंट फिसलने वाले जोड़ आगे पीछे भी कर पाते हैं और साइड में भी कर पाते हैं, जैसे कलाई। अगला, in a dash joint an oval surface fit into a concave depression, these joints are said to be biaxial. मतलब एक ओवल यानी कि अंडाकार सतह है, एक धंसे हुए अवतल हिस्से में धंसे हुए पाई जाती है, और वो बाईएक्सियल होता है, मतलब दो ध्रुवों पर गति कर सकता है। उस जोड़ को क्या कहते हैं? उस जोड़ को बोलते हैं कॉन्डिलॉइड जॉइंट। अब देखो, जा नहीं पता है आपको तो जॉइंट्स पढ़िए जा करके, स्केलेटल सिस्टम पढ़िए, वहां पर जॉइंट्स को बढ़िया तरीके से बाय डायग्राम फुल समझाया है, कौन सा जॉइंट किसके किसके उदाहरण है। और जैसे जैसे आपको उदाहरण पता चलेगा अपने आप आपको याद हो जाएगा। अगला, the shoulder and hip joints are of this type. देखो कंधे के और कूल्हे के joints ball and socket joint होते हैं।
अगला, dash occurs when a part of body is extended beyond the anatomical position so that the joint angle is greater than 180। मतलब कौन सी प्रक्रिया होती है जब किसी शरीर के हिस्से को मतलब उसकी सीमा से ज्यादा स्ट्रेच कर दें और इतना कर दें कि वो 180 डिग्री से ज्यादा स्ट्रेच हो जाए, उसको क्या बोलते हैं? हाइपर एक्सटेंशन, 180 से ज्यादा हो जाए तब। अगला, the movement of the sole of the foot outward और लेटरली is, मतलब फुट का सोल यानी कि पैर को बाहर की तरफ अगर मूवमेंट कराएँ, बाहर की तरफ, तो उसे क्या कहा जाएगा? तो पैर के सोल का बाहर की तरफ मूवमेंट क्या कहलाता है? पढ़ा है आपने? इवर्जन। अंदर की तरफ घुमाओगे तो इन्वर्जन और बाहर की तरफ घुमाओगे तो इवर्जन। अगला, in a dash lever the resistance is position between the fulcrum and the effort. अब देखो लीवर उत्तोलक, उत्तोलक में किस प्रकार के उत्तोलक में रेजिस्टेंस यानी कि प्रतिरोध फल्क्रम और एफर्ट यानी कि एक्सिस यानी कि धुरी और प्रयास यानी कि बल के बीच में होता है, धुरी और बल के बीच में प्रतिरोध हो, ये किस प्रकार के लीवर का उदाहरण है? Second class. अब लीवर तो इतनी आसान तरीके से समझाया कि पूछो मत, जाओ बायोमैकेनिक्स वाला पढ़ो, किनेसियोलॉजी एंड बायोमैकेनिक्स। देखिए अब ये मत कह लेना, सोच लेना मन में कि करा तो रहे हैं anatomy and physiology के क्वेश्चन और इसमें किनेसियोलॉजी बायोमैकेनिक्स कहाँ से आ गया। अरे भैया anatomy, physiology एंड किनेसियोलॉजी तीनों आपस में जुड़े हुए हैं, बिना anatomy physiology जाने हुए कोई किनेसियोलॉजी बायोमैकेनिक्स कर नहीं सकता अच्छे से, याद रखना इस बात को। The dash of the shoulder joint functions to deepen the cavity of the glenoid fossa. अब देखो ग्लेनॉइड फोसा की कैविटी यानी कि गुहा में अंदर धंसकर कंधों को कार्य करने में मदद करने वाला जोड़ कौन सा है? ग्लेनॉइड लैब्रम, अगर पढ़ा हो तो ग्लेनॉइड लैब्रम। अगला, which features of the hip joint is not also a feature of shoulder joint. मतलब इनमें से कौन सा हिप जॉइंट का फीचर है लेकिन शोल्डर जॉइंट का फीचर नहीं। अब देखो हिप जॉइंट और शोल्डर जॉइंट दोनों ही बॉल एंड सॉकेट जॉइंट हैं, लेकिन अब बताइए कौन सा ऐसा फीचर है जो हिप जॉइंट में है बॉल जॉइंट में नहीं। स्ट्रेंथ यानी कि ताकत ये हिप जॉइंट में है, जितनी है उतनी शोल्डर में नहीं। डीप आर्टिकुलेटिंग फोसा गहराई में धसे हुए हैं, बिल्कुल यह है। लैक बुरसे, बुरसा नहीं होता हिप में, शोल्डर में होता है, बिल्कुल सही। तो यानी कि all these hip joint features are not features of shoulder, ये सारे हिप जॉइंट फीचर शोल्डर में नहीं होते। अगला, what two ligaments lies within knee joint. आह, नी जॉइंट में ये कौन से दो लिगामेंट होते हैं? Anterior cruciate ligament and posterior posterior cruciate ligament, यानी कि एसीएल और पीसीएल, ये दोनों होते हैं। बाकी ये ऑब्लिक तो नहीं होता। Lateral collateral ligament and medial collateral ligament, दो ऑप्शन बन जाते हैं यहाँ पर। तो इतना सीख गए होंगे आप, उम्मीद करता हूँ। सीखते रहिए मेरे साथ, नेक्स्ट पार्ट का वेट करिए, जुड़े रहिए। तब तक के लिए जय हिंद।